मैंने तो पहली एक वीडियो बनाई है परसों ही डाली थी कल। वो था इसके लिए मूवी प्रिपरेशन किस तरह से करते हैं। उसमें एक इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि Acting करने वाली बात थी। तो Acting करने में क्या होता है कि एक उम्र में हर एक को लगता है कि मैं Acting करूँ, या कई लोगों को तो उम्र भर लगता है कि मैं कुछ Acting करूँ या मुझे कुछ काम मिल जाए, या कुछ काम मिलने से ज़्यादा है उनका अंडरस्टैंडिंग ये होता है कि चलो मैं, चलो काम कर लेता हूँ, मूवी में, पिक्चर में काम करना है बस, और कुछ नहीं। तो एक पिक्चर में काम करने वाली जो चीज़ है उसके बारे में थोड़ा सा मैं बात करूँगा अभी। अ, अभी जैसे मैंने पहला वीडियो नहीं देखा होगा तो आप पहला वीडियो देख लो। उसमें क्या है कि कोई भी रोल प्ले करना है तो पहले स्टोरी होगी, स्टोरी फिर कैरेक्टर कास्टिंग होगा कि कौन सा कैरेक्टर कैसा दिखने वाला है, उसकी एज क्या है, उम्र क्या है, किस चाल चलन ढंग कैसा है, ये सब चीज़ें। उसके बाद हर एक कैरेक्टर के लिए किसी को चुना जाएगा। अब देखिए, हर एक जो कुछ काम करने वाला है वो चाहता है कि मैं हीरो बन जाऊँ, हीरोइन बन जाऊँ, ये दोनों होते हैं दिमाग में और कुछ नहीं है। बेसिकली टेक्निकली क्या होता है कि यहाँ तो हीरो हीरोइन जो सिलेक्टेड है वो तो एक तो बड़े घर के होते हैं, क्योंकि उनका उनका ही कोई प्रोड्यूसर होता है जो जो दोस्त कंपनी है। अब हमारे जैसे आम आदमी को तो कोई काम देगा नहीं, ये सच बात कह रहा हूँ मैं, किसी को डिस्करेज नहीं कर रहा हूँ। तो ऐसी हालत में क्या होगा कि आप ढूंढते जाओगे, मुंबई आओगे, बहुत कुछ काम करोगे, स्ट्रगल करोगे, ये सब करेंगे। आपको एक तो एक्टर एक्ट्रेस का रोल जो मिलेगा वो साइड रोल मिलेगा, और ऐसे अच्छे एक्टर्स जिन्होंने साइड रोल किए हैं उन्होंने ज़िंदगी गुजार दी है। दूसरी इम्पोर्टेंट बात यह है कि यहाँ अपने देश में सिर्फ एक्टर और एक्ट्रेस को मेन उनको ही पैसा मिलता है, बाकी किसी को ज़्यादा पैसा नहीं मिलता। देखिए अपने देश में क्या होता है, सी हॉलीवुड और bollywood में क्या डिफरेंस है, मतलब मैं भूल गया था, अभी मैं याद करने के लिए थोड़ा सा पॉज लिया था। बात ऐसी है कि bollywood में अपने देश में लोग व्यक्ति की पूजा करने में बहुत इम्पोर्टेंस रखते हैं। मतलब वो एक्टर है तो मैं पिक्चर देखने जाऊंगा, तो उसकी वजह से क्या होता है, वो एक्टर लोग ज़्यादा डिमांड करते हैं पैसे, और मूवी का ज़्यादा सा बजट वो एक्टर लोग, मेन एक्टर एक्ट्रेस खा जाते हैं। हॉलीवुड में ऐसा नहीं, ये तो सेवेंटी परसेंट हमारे bollywood में खाते हैं, तो वहाँ हॉलीवुड में ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बहुत हो गया, पंद्रह से बीस टक्का में काम चलता है उनका। ज़्यादातर स्टोरी, शूटिंग, टेक्निकलिटीज़ में बहुत सारे काम चलते हैं। अब देखिए अपने यहाँ जो है, और हम देखते क्या है कि बड़े बड़े लोग हैं, ये उनको पैसा मिलता है, रईस है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं। कितने लोग हैं, उन्होंने कितना कमाया है और कितने स्ट्रगल कर रहे हैं, स्ट्रगल कितने कर रहे हैं इसका कोई हिसाब ही नहीं होता है।
तो कैसे है कि स्ट्रगलर लाखों में होते हैं और उनको मेन रोल या लीड रोल कौन देगा, क्यों देगा? Acting अच्छी है, ठीक है, मगर उस कैरेक्टर में आप फिट बैठते हो तो ठीक है, आप फिट बैठते नहीं हो, चलो ठीक है, तो आपने काम किया है कुछ काम? नहीं, तो कौन काम देगा आपको? हम तो ऑर्डिनरी आदमी पड़े, सीधे साधे। तो इसीलिए कभी भी पिक्चर में काम करने की बात सोचते हैं तो समझ लेना, story, character casting, character casting के बाद लीड रोल, लीड रोल के बाद साइड रोल। अब साइड रोल वाले कभी भी मेन रोल में नहीं आते हैं, ज़िंदगी साइड साइड से गुजरती है, मेन पटरी पे सेंट्रल लाइन में कोई नहीं आएगा। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, ध्यान में रखो आप। तो बेसिकली क्या है कि पिक्चर में जाना ये भूत बात अलग है, और वैसे नए लोगों को कितनी एंट्री मिली है बताइए आप? कितने नए लोग आए हैं कितने साल से? एक दो ज़्यादातर बस, और कोई नहीं है। इसका मतलब क्या है कि जितने भी आते हैं वो क्या करते हैं फिर, चलो क्या करेंगे, कुछ ना कुछ उल्टा सीधा काम इधर उधर कुछ ना कुछ तो जुगाड़ जमा के सेटल हो जाते हैं, मगर लीड रोल में नहीं आ सकते हैं। तो कैसा है कि एक वास्तवता का एक दर्शन आपके सामने रखने के लिए मैं ये बता रहा हूँ। यहाँ किसी को डिस्करेज करना नहीं है। देखिए, अपना जवानी, अपनी उम्र और अपनी पर्सनैलिटी, अपना जीवन, ये एक बहुत मूल्यवान चीज़ होती है। अब हमें पता नहीं है, सिर्फ मेरे दिमाग में है कि मैं हीरो बन जाऊँ इसलिए मैं करना है, तो मैं ज़िंदगी ऐसे ही गुजार लेता हूँ और कहीं ना कहीं कुछ उल्टा सीधा छोटा मोटा ऐसे ही, मतलब मैं बाहर रहूँगा तो बहुत अच्छा करूँगा, मगर यहाँ जाऊँगा तो ऐसे ही कि स्ट्रगल करते करते ज़िंदगी गुजर जाएगी। एक बार ज़िंदगी का अगला दौर आ गया तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। ये 20, 25, 30, 35 तक बस that's it, मिला चांस तो, नहीं तो आपने छोड़ देना पड़ता है। तो इसके वजह से ऐसे कई हीरो हैं, एक्ट्रेसेस हैं, वो तो लीड रोल किया है, वो भी सो गए हैं। अभी एक लीड रोल मिला समझो आपको, उस रोल का मूवी चला तो आगे वाला रोल मिलने की पॉसिबिलिटी है। आपने Acting की अच्छी, ठीक है, मगर लोगों को पसंद आना चाहिए ना। तो ऐसी चीज़ें होती है, वो बहुत सा प्रॉब्लम होता है मतलब। और उसके बाद आपको दूसरे किसी ने काम देना चाहिए, आपका एक पिक्चर अच्छा है इसका मतलब दूसरे ने काम देना ही कंपलसरी, ऐसी तो बात नहीं है ना। तो ये सब चीज़ें बहुत सी होती है। इसीलिए मतलब कोई मुझे Acting आती है, मुझे दिल में है, इसका मतलब मैं सेटल हो जाऊँ, ऐसा नहीं होता है। व्यवहार भी होता है, वास्तवता होती है, कंपटीशन होता है। आपको कौन देगा काम और क्यों देगा, खुद को पूछ लो। तो जवान बच्चों को मेरा यही कहना है कि मैं मानता हूँ कि आपको एक भूत सवार होता है, बिल्कुल सच है, जवानी होती है तो होना ही चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर उस भूत को थोड़ा अलग तरीके से चैनलाइज कर दो तो नेचुरली आपको अननेसेसरी स्ट्रगल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब तो नए नए प्लेटफॉर्म आए हैं, इंस्टाग्राम आया है, यूट्यूब आया है, कुछ करने की कोशिश करते जाओ। अब क्या है, आप अकेले मत करो, किसी के साथ एसोसिएट करके प्रॉफिट शेयरिंग करो तो बहुत अच्छा रहेगा। अब अपने गांव में रह के ये सब करते हो तो आपका रहने का, सेटल होने का खर्चा कुछ भी नहीं होता है, तो आपको ऑटोमेटिकली घर में पैसा आना शुरू हो जाता है। अभी क्या हो रहा है कि यूट्यूबर्स या इंस्टाग्राम में पैसा मिलना शुरू हो गया है तो पैसा शहरों से देहात में जाना शुरू हो गया है। देहात में रहना बहुत सस्ता पड़ता है। शहर में बहुत से प्रॉब्लम होते हैं कि आपको घर आता है पचास लाख में, कम से कम पचास लाख में, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़, यहाँ पच्चीस हज़ार रुपये मिलते नहीं, पचास लाख की बात का बात क्या कर रहे हो आप। यही पैसा यदि कम पैसा भी, आधा, वन थर्ड, एक वन फिफ्थ पैसा भी आपको आपके गांव में मिलता है, वो भी बहुत हो गया, क्योंकि खर्चा क्या है, कुछ भी नहीं है, लाइफस्टाइल क्या है, कुछ भी नहीं है। तो ये भी थोड़ी सी ध्यान में रखो कि आजकल अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी बढ़ी है, तो इसका मतलब है आपको पिक्चर में जाने के लिए इतना सीरियस मत बनो। और किसको बहुत कीड़ा है तो बहुत कम लोग होते हैं कि वो इस तरह से जाके सक्सेसफुल होते हैं। जनरली क्या ये धंधा है, बिजनेस है, Acting भी बिजनेस है, तो क्या करेगा, पहचान वाले को काम मिलेगा। अब आप सोच रहे हो कि मैं बहुत अच्छा Acting करूँगा, ये काम, कुछ भी सपने है, क्या मतलब है क्या इस बात का? तो थोड़ा सा सोच लो। स्पेशली मैं जवान बच्चों को कहना चाहता हूँ कि यदि मीडिया में काम करना चाहते हो, एडिटिंग है, स्टोरी राइटिंग है, उसके बाद शूटिंग है, Acting ओटीटी या अपने सोशल प्लेटफॉर्म पे Acting है, कुछ तो बनाते जाओ, कंसिस्टेंसी रखो, आपको अच्छी तरह से रेपुटेशन भी मिलेगा। स्टार्टिंग में थोड़ा कम रहेगा, मगर एक बार ट्यून लग गई तो काम ख़त्म, आपको आप कुछ भी कर सकते हो। शायद मुझे लगता है आपको मैंने अच्छी तरह से मैसेज दिया होगा, देखेंगे अभी कैसा होता है। ठीक है, आशा करता हूँ कि आप बिल्कुल कामयाब होंगे। सोच समझ के अपनी जगह पे अपने शहर में पैसा कमाना चालू करो, जीत गए समझ लेना। ठीक है, ऑल द बेस्ट, कर लो, नो प्रॉब्लम। कोई ज़रूरत है तो कमेंट कर लेना, मैं आपको बताते जाऊंगा। एक तो वीडियो बता बनाऊंगा, नहीं तो मैं कमेंट में लिख के बता दूंगा आपको। ठीक है, ऑल द बेस्ट.